क्या आप जानना चाहते हैं कि गूगल ड्राइव क्या है और इसका कैसे इस्तमाल करें तो फिर ये विडियो देखते रहिए नमस्ते मेरा नाम एक था है गूगल ड्राइव क्या है चलिए देखते हैं वो भी क्या जमाना था अगर कम्प्यूटर पर कोई फाइल करप्ट हो जाती थी या हाट डिस्क रैश हो जाती थी तो सारा डेटा चला जाता था फिर आए फ्लॉपी ड्राइव, सीडी, डीवीटी और मेमरी स्टिक्स इन में आप डेटा तो स्टोर कर सकते थे लेकिन इनको हर जगा साथ लेकर जाना पड़ता था और ये भी कभी-कभी करप्ट हो जाते थे और फाइल्स खोने या ना चलने से बहुत परिशानी होती थी अब आप डॉकिमेंट्स, फाइल्स, पिक्चर्स, म्यूजिक, विडियोज, इत्यादी इन सब का बैकप लेकर उन्हें आनलाइन क्लाउड में सेव कर सकते हैं यू समझे है कि एक ओनलाइन ब्रीफकेस या हार्ड डिस्क है जहां आपकी सारी फाइल्स सुरक्षित रूप से रखी जा सकती हैं गूगल ड्राइव को आप अपने स्मार्टफोन से, अपने टैबलेट से और अपने पीसी से कहीं से भी आकसेस कर सकते हैं आप फाइल्स अपलोड और डाउनलोड भी कर सकते हैं आपको 15GB की मुख्थ स्टोरेज गूगल ड्राइव में उपलाब्थ हैं और तो और आपके जो डॉक्यमेंस हैं उन पर अलग-अलग लोग दुनिया भर से एक ही समय पर काम कर सकते हैं उन्हें एडिट कर सकते हैं गूगल ड्राइव कैसे खोलते हैं? आएए देखते हैं गूगल ड्राइव में जाने के दू तरीके हैं पहला है अपने ब्राउजर में टाइप कीजिए drive.google.com और फिर अपने गूगल अकाउंट से लोग इन कर लीजिए लेकिन इस वीडियो में मैं जीमेल के द्वारा लॉग इन करने वाली हूँ तो जीमेल.com टाइप किया और इमेल और पासवर्ट डालके साइन अन के बटन पर क्लिक किया तो अब हम जीमेल में लॉग डिन है अगर आपको गूगल ड्राइव में जाना है तो यहां उपर एक ग्रिड सी बनी हुई है जहां आप्स है उस पर क्लिक कीजिए और यह एक विंडो सी खुल गई यहां पर आप गूगल ड्राइव के आइकन पर क्लिक कर दीजिए अब देखिए दूसरे टैब में यह गूगल ड्राइव खुल गई है अगर इमेल अटाच्मेंट को गूगल ड्राइव में डाउनलोड करना हो तो कैसे करें आइए देखते हैं यहां उपर देखिए इस टैब में हमारा जीमेल खुला हुआ था आपको यह ऐसी इमेल खोज लेते हैं जिसमें अटाच्मेंट है तो चलिए यह एक इमेल है इस पर क्लिक करके मैं खोल लेती हुआ यहां पर देखिए यह एक बिक्चर है जैसे ही आप अपना माउस इस अटाच्मेंट के उपर लेकर जाएंगे तो यहां पर आपके पास दो ओप्शन्स दो विकल पा जाते हैं अगर आप इस आइकन पर क्लिक करते हैं तो आप डाउनलोड करके अपने PC में यह इमेज सेव कर सकते हैं लेकिन यहां पर अगर आपने क्लिक किया तो यह Google Drive का आइकन है तो यह Google Drive में सेव हो जाएगा चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं अब यह बोल रहा है Saving to Drive इसका मतलब यह वाली जो इमेज है यह Google Drive में सेव हो रही है अगर आप जाएं तो इसी वक्त एक फोल्डर बना सकते हैं और इस इमेज को उस फोल्डर में डाल सकते हैं जैसे कि यहां पर देखिए एक न्यू फोल्डर का बटन है उस पर क्लिक किया और एक नए फोल्डर का नाम चुन लेती हूँ लिख देती हूँ My Pictures और Create के बटन पर क्लिक कर देती हूँ तो यह देखिए यह My Pictures आ गया और अब मैं Move के बटन पर क्लिक कर देती हूँ तो ये वाली जो image है ये आप Google Drive में आ गई होनी चाहिए ये देखिए उपर जो है Google Drive का tab है उस पर जाते हैं और ये देखिए अभी-भी हमने एक folder बनाया था My Pictures नाम का folder वो यहाँ पर आ गया है चलिए इस पर double click करते हैं ये देखिए ये जो image है अभी-भी हमने email attachment से Google Drive में save कर दी अगर Google Drive में कोई file upload करनी हूँ तो कैसे करें ये देखिए हम Google Drive में है अगर कोई file upload करनी है तो यहाँ एक upload का button है जो ये arrow सी बनी हुई है इस पर click कीजिए अब ये आपको दो विकल्ब दे रहा है आप files भी upload कर सकते हैं या आप पूरा का पूरा folder upload कर सकते हैं तो मैं फिलहाल files पर click कर देती हूँ अब ये खुल गया यहाँ पर देखिए ये word document है इस पर click कर देती हूँ मैं और ये अब जो है upload complete हो गया आप देख सकते हैं कि ये my pictures के अंदर ये upload हो गया है लेकिन ये तो word document है मैं नहीं चाहती कि ये word document pictures के folder में आए तो मैं वापस यहाँ पर my drive पर जाती हूँ इसको बंद कर देते हैं ये जो है ये picture है इसको हम drag करके इधर ले जाते हैं देखिए ये इधर चली गई और ये my pictures को हमने खोला इसको हम drag करके वापस my drive में ले जाते हैं तो अब ये दो pictures picture के folder में आ गई my drive में गए इस पर click कर देते हैं और ये देखिए एक उपर जो है folder का button है उस पर click किया तो ये एक window से खुल गई यहाँ पर नीचे create new folder पर click करते हैं और my documents नाम का एक folder बना देते हैं और create के button पर click कर देते हैं ये देखिए ये my documents आ गया और इसमें टिक लगा हुआ है और move के button पर click करना मत भूलिए तो ये जो है document जो अभी अभी मैंने upload किया है ये my documents नाम के folder में google drive में आ गया वीडियो पसंद आया तो यूट्यूब में like का button जरूर दबाईए और share कीजिए आप हमारे क्या कैसे channel को subscribe करके नए वीडियो की जानकारी लगातार प्राप्त कर सकते हैं क्या कैसे देखते रहिए और सीखते रहिए धन्यवाद